नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरहुल के रंग में सियासत की जोरदार गूंज, 1932 खतियान लागू करो की मांग। प्रकृति का पर्व सरहुल का उल्लास और उत्साह Jharkhand में देखने को मिला। कोरोना संक्रमण की वजह से पिछले दो साल से धार्मिक जुलूस पर लगा प्रतिबंध हटने के बाद लाखों की संख्या में लोग सड़क पर उतरे। खासकर Jharkhand की राजधानी Ranchi में सरहुल का उत्साह युवाओं के सिर चढ़ कर बोलता दिखा। सरहुल को वैसे तो प्रकृति का पर्व, धरती और सूरज का मिलन, समाज में एकजुटता और शांति का प्रतीक के तौर पर देखा जाता है, पर इस बार सरहुल में राजनीति का रंग भी देखने को खूब मिला है। बता दें, Jharkhand के सियासत में इस वक्त सबसे गर्म और ज्वलंत 1932 के खतियान का मुद्दा जोर शोर से उठा। सरहुल की झांकी के बीच जहां कुछ युवा अपने शरीर पर 1932 के स्लोगन के साथ सड़क पर नजर आए, वहीं कुछ युवाओं ने अपनी बात रखने के लिए तख्ती और माइक का सहारा भी लिया। इससे पहले भी सरहुल की झांकी में समसामयिक घटनाक्रम की झलक देखने को मिलती रही है। इस बार 1932 का खतियान लागू करो का मुद्दा भीड़ में गूंजता रहा। Jharkhand में येलो अलर्ट जारी। Jharkhand में मंगलवार को लू चलने के आसार हैं। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि Jharkhand के गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा और गिरिडीह जिले में चार व पाँच अप्रैल को कहीं कहीं लू चल सकती है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वैसे अन्य जगहों पर मौसम शुष्क रहेगा और आसमान मुख्यतः साफ रहने की संभावना है। Jharkhand के अलग अलग इलाकों में मौसम का मिजाज अलग अलग रहा। वहीं बादल, कहीं लू तो कहीं कोहरा भी दिखा। बता दें, अप्रैल में गर्मी और चिलचिलाती धूप से जहां एक ओर लोग परेशान हैं, वहीं दूसरी ओर रविवार की सुबह लोगों ने लोहरदगा, मांडर समेत कई जगहों पर जनवरी जैसा कोहरा भी देखा। पाँच दिनों तक Ranchi के हटिया रेलवे स्टेशन से नहीं चलेगी ट्रेनें। Ranchi रेल मंडल के हटिया रेलवे स्टेशन से पाँच दिनों तक ट्रेन नहीं चलेंगी। हटिया स्टेशन यार्ड में आगामी 11 से 15 अप्रैल 2022 तक नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य होगा। इसके कारण यहां से ट्रेनें नहीं चलेंगी। इसके तहत दो जोड़ी ट्रेनों को रद्द किया गया है। वहीं सात जोड़ी ट्रेन Ranchi रेलवे स्टेशन से खुलकर Ranchi तक ही आएगी। नॉन इंटरलॉकिंग कार्य को लेकर Ranchi रेल डिवीजन ने तैयारी शुरू कर दी है। इस संबंध में सीपीआरओ आदित्य चौधरी ने बताया कि Ranchi रेल डिवीजन से दक्षिण पूर्व रेलवे मुख्यालय तिथि भेजी गई है, लेकिन वहां से तिथि की स्वीकृति नहीं मिली। बताया गया कि हटिया बाड़ामुंडा सिंगल लाइन को डबल कार्य किया जाना है।
मंत्री चंपाई सोरेन लू लगने से बीमार। Jharkhand के परिवहन एवं आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपाई सोरेन की तबीयत खराब होने से उन्हें टीएमएच में भर्ती कराया गया है। दो दिन पूर्व राजनगर व सरायकेला में सरकारी योजनाओं के शिलान्यास व उद्घाटन के समय उन्हें लू लग गई थी। इधर सोमवार को सुबह नौ बजे मंत्री टीएमएच में भर्ती हुए। चिकित्सकों ने उन्हें दवा के साथ आराम करने की सलाह दी है। ट्वीट कर मंत्री श्री सोरेन ने कहा कि लगातार चल रही जन सेवा और योजनाओं को धरातल पर उतारने की कोशिश के बीच सोमवार की सुबह तबीयत थोड़ी खराब होने लगी। इसको देखते हुए जमशेदपुर के टाटा मैन हॉस्पिटल में भर्ती हुआ हूँ। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मिले बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को नई दिल्ली में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात की। शिष्टाचार मुलाकात के क्रम में बाबूलाल ने Jharkhand में राष्ट्रीय राजमार्ग की सेवाओं में विस्तार का अनुरोध किया और इस संदर्भ में उन्हें पत्र भी सौंपा। बाबूलाल मरांडी ने गिरिडीह, बासुकीनाथ समेत राज्य में जैन, बौद्ध एवं शैव मतावलंबियों के तीर्थ स्थलों को राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ने का आग्रह भी किया। Jharkhand के किसानों को सरकार देगी पाँच लाख की राशि। किसानों को आधुनिक खेती से जोड़ने और उनकी आय बढ़ाने के उद्देश्य से किसान समूह को छोटे कृषि उपकरण बैंक की स्थापना के लिए प्रेरित किया जा रहा है। इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए राज्य सरकार ने कृषि उपकरण बैंक के लिए अनुदान पर मुहैया कराई जाने वाली राशि में बढ़ोतरी की है। अब महिला स्वयं सहायता समूह और किसान समूहों को कृषि उपकरण बैंक की स्थापना के लिए राज्य सरकार पहले से अधिक राशि देगी। उपकरण बैंक की लागत को पाँच लाख से बढ़ाकर छः लाख पच्चीस हज़ार रुपया किया गया है और किसान समूह को इसका अस्सी प्रतिशत अनुदान सरकार के स्तर से मुहैया कराया जाएगा। यह अधिकतम पाँच लाख रुपए तक होगा। व्यक्तिगत किसानों को भी इस योजना का लाभ मिलेगा। वे वर्ष 2011-12 से इस योजना का लाभ लेने से वंचित थे। आज से नहाय खाय के साथ चैती छठ महापर्व शुरू। मंगलवार से नहाय खाय के साथ चैती छठ महापर्व शुरू हो रहा है। चैती छठ को लेकर व्रतियों ने तैयारी पूरी कर ली है। नवरात्र के साथ साथ छठ पूजा के लिए घाट भी बना लिया गया है। शहर के बड़ा तालाब, हटिया तालाब, कांके डैम, रुका डैम, चडरी तालाब, जेल तालाब, चुटिया तालाब में चैती छठ की पूजा के लिए सफाई की जा रही है। हालाँकि चैती छठ पूजा में व्रतियों की संख्या कार्तिक मास के छठ पर्व से कम रहती है। ज्योतिषाचार्य प्रणव मिश्रा बताते हैं कि छठ पर्व पर छठ देवी को प्रसन्न करने के लिए सूर्य देव की पूजा अर्चना की जाती है। यह पर्व पूरी तरह से सफाई व स्वच्छता से भी जुड़ा हुआ है। बता दें, पाँच अप्रैल को नहाय खाए, छः अप्रैल को खरना, वहीं सात अप्रैल को डूबते सूरज को अर्घ और आठ अप्रैल को उगते सूरज को अर्घ है।
देश में इस बार उत्तर दिशा में होगी अधिक बारिश, पाहन की भविष्यवाणी। कोरोना संक्रमण की वजह से लगभग दो वर्षों बाद प्रकृति पर सरहुल के मौके पर निकली शोभा यात्रा में सोमवार को Ranchi की सड़कों पर आस्था का जनसैलाब उमड़ पड़ा। शहर के विभिन्न सरना स्थलों से निकली यह शोभा यात्रा एक एक कर मेन रोड पहुंची। दोपहर लगभग दो बजे यात्रा निकलने का जो दौर शुरू हुआ वह देर शाम तक चला। इस दौरान राजधानी Ranchi की लगभग सभी सड़कें जाम रही। इससे पूर्व परंपरा के अनुसार Ranchi के हात्मा सरना स्थल पर पुजारी जगलाल पाहन ने सरहुल की पूर्व संध्या पर दो घड़ों में रखे गए जल को देखकर इस वर्ष उत्तर दिशा में अधिक बारिश होने की भविष्यवाणी की है। सैनिक स्कूल में दसवीं पास के लिए निकली भर्ती। सैनिक स्कूल में नॉन टीचिंग स्टाफ कैटेगरी के पदों पर नौकरी के इच्छुक हैं तो आपके लिए शानदार मौका है। बता दें, Jharkhand के Kodarma जिले में स्थित सैनिक स्कूल तिलैया में general employee, ward boy, nursing sister और आया के पदों पर भर्ती निकली है। इस भर्ती के लिए आवेदन डाक के जरिए करना है। आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि 23 अप्रैल 2022 है। इन पदों के लिए हाई स्कूल पास, नर्सिंग में डिग्री या डिप्लोमा जैसी योग्यता वाले युवा आवेदन कर सकते हैं। Jharkhand में कोरोना के तीन नए केस मिले हैं, जबकि नौ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या उनसठ है। भारत में 913 नए केस मिले हैं, जबकि 1316 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या अट्ठाईस हज़ार सात सौ नौ है। आईआईटी धनबाद कैंपस प्लेसमेंट का रिकॉर्ड तोड़ा। आईआईटी आईएसएम धनबाद में वर्ष 2022 बैच के छात्रों के कैंपस प्लेसमेंट ने पिछले सभी रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। अब तक वर्ष 2022 के नौ छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट के माध्यम से नौकरी मिल चुकी है। जल्द ही यह आंकड़ा एक हज़ार पहुंच जाएगा। पहली बार एक हज़ार के आंकड़े को छुएगा। अब तक वर्ष 2020 में सर्वाधिक नौ सौ पंचानवे छात्र छात्राओं का कैंपस प्लेसमेंट हुआ था। महत्वपूर्ण यह है कि वर्ष 2022 बैच के छात्रों का कैंपस प्लेसमेंट का यह आंकड़ा एक अप्रैल तक का है। वर्ष 2020 में नौ सौ पंचानवे छात्रों का कैंपस प्लेसमेंट पूरे सत्र यानी कि मई तक का हुआ था। पंचायत चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों के लिए आदर्श आचार संहिता जारी। Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग Jharkhand पंचायत चुनाव 2022 के लिए तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटा है। आयोग ने प्रत्याशियों के लिए आदर्श आचार संहिता जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 243 ट एवं Jharkhand पंचायत राज अधिनियम 2001 की संगत धाराओं के अंतर्गत निहित शक्तियों का प्रयोग करते हुए आयोग द्वारा त्रिस्तरीय पंचायत निकायों के निर्वाचन हेतु यह आदर्श आचार संहिता तैयार कर गई है।
Jharkhand पंचायत चुनाव 21 से 30 मई के बीच चार चरणों में संभावित। राज्य में पंचायत चुनाव 21 मई से 30 मई के बीच चार चरणों में हो सकता है। हालाँकि चुनाव की घोषणा अप्रैल माह में ही कर दी जाएगी। पंचायती राज विभाग तथा राज्य निर्वाचन आयोग में इसे लेकर सैद्धांतिक सहमति बन चुकी है। इस पर राज्यपाल की स्वीकृति ली जानी है। हालाँकि इसमें मामूली फेरबदल हो सकता है। बताया जाता है कि अब तक की तैयारी के अनुसार पहले चरण का मतदान 21 मई को हो सकता है। इसी तरह दूसरे चरण का मतदान 24 मई, तीसरे चरण का मतदान 27 मई तथा अंतिम चरण का मतदान 30 मई को संभावित है। हालाँकि अधिकृत रूप से अभी इसकी घोषणा नहीं हुई है। प्रकृति पर्व सरहुल की राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी शुभकामनाएँ। राज्य में प्रकृति पर्व सरहुल धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसमें सूबे का आदिवासी समाज ही नहीं बल्कि आम लोग भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी राज्यवासियों को सरहुल पर्व की बधाई दी है। राज्यपाल रमेश बैस ने भी सभी राज्यवासियों को बधाई और शुभकामनाएँ देते हुए ट्वीट किया है। दूसरी ओर सरहुल को लेकर आदिवासी समाज में खासा उत्साह का माहौल देखा जा रहा है। आदिवासी बहुल राज्य होने की वजह से यहाँ इस पर्व पर लगभग सभी जिले में आपको आज के दिन पारंपरिक वेशभूषा में नाचते गाते नजर आएँगे। सीएम Hemant की घोषणा, हॉस्टल में होंगे रसोइया व चौकीदार। Jharkhand में सरहुल का उल्लास है। सीएम हेमंत सोरेन ने सरहुल के मौके पर मांदर बजाया और जमकर थिरके। उन्होंने कहा कि कल्याण विभाग द्वारा संचालित हॉस्टल व जीर्णोद्धार कर कमियों को दूर किया जा रहा है। अब इन बालक बालिका छात्रावास में रसोइया और चौकीदार की व्यवस्था होगी। आदिवासी बच्चों के लिए हॉस्टल बनाने का निर्णय भी लिया गया है ताकि उन्हें शहर आकर पढ़ाई करने में असुविधा न हो। इतना ही नहीं, Jharkhand के सभी सरना स्थलों का जीर्णोद्धार किया जाएगा। आय से अधिक संपत्ति मामले में बंधु तिर्की हाई कोर्ट। Jharkhand के पूर्व मंत्री और मांडर विधायक बंधु तिर्की की ओर से हाई कोर्ट में क्रिमिनल अपील दायर कर दी गई है। इसके जरिए सीबीआई की विशेष अदालत द्वारा पिछले दिनों दी गई सजा को चुनौती दी गई है। हाई कोर्ट के अधिवक्ता नीलेश कुमार ने बंधु तिर्की की ओर से ये याचिका दायर की है। इसमें आय से अधिक संपत्ति मामले में सीबीआई की विशेष अदालत द्वारा सुनाई गई सजा को निरस्त करने की मांग की गई। इसके साथ ही आई याचिका दायर कर औपबंधिक जमानत को कंफर्म करने का आग्रह भी किया गया है। हजारीबाग के नेशनल पार्क जंगल में लगी आग। हजारीबाग जिला अंतर्गत इचाक थाना क्षेत्र के नेशनल पार्क जंगल में भीषण आग लगी है। रविवार की रात से ही लगी, जो अब तक जारी है। हालाँकि जंगल में लगी आग को बुझाने का प्रयास हो रहा है। वन विभाग की टीम आग बुझाने में लगे हैं। इस हादसे में फिलहाल वन जीव प्राणी के जान माल के नुकसान की खबर नहीं है, लेकिन काफ़ी संख्या में पेड़ पौधे जल गए हैं। बता दें, नेशनल पार्क जंगल में आग की सूचना मिलते ही DFO Avnish Chaudhary, ranger Suresh Prasad, forester Pandey समेत वन विभाग की पूरी टीम सोमवार को आग बुझाने में जुटे हैं।
देवी धाम में लगा मेला, प्रेत बाधा मुक्ति के लिए उमड़ रहे श्रद्धालु। Jharkhand के पलामू जिले के हैदरनगर स्थित देवी धाम परिसर में चैत्र नवरात्र पर मेला लगा है। वर्षों पुराना मेला कोरोना के कारण दो वर्षों से नहीं लगा था। इस साल पाबंदी हटी है, इसलिए चैत्र नवरात्र पर मेला लगाया गया है। मेले में बड़ी संख्या में लोग पहुँच रहे हैं। यहाँ श्रद्धालु न सिर्फ पूजा अर्चना करते हैं, बल्कि झाड़ फूक व सिद्धियों से प्रेत बाधा के प्रकोप से बचाव के लिए देवी की उपासना की जाती है। देश के कई राज्यों से श्रद्धालु यहाँ पहुँचते हैं, लेकिन यहाँ पीने के पानी की अच्छी व्यवस्था नहीं होने के कारण लोग भटक रहे हैं। सरहुल शोभा यात्रा में शरीक हुए मंत्री रामेश्वर उरांव। प्रकृति पूजा का पर्व सरहुल लोहरदगा जिले में पारंपरिक उत्साह के साथ मनाया गया। चैत्र शुक्ल पक्ष तृतीया के अवसर पर मनाया जाने वाला यह त्यौहार धरती एवं सूर्य के विवाह उत्सव के रूप में मनाया जाता है। कर्मा त्यौहार के साथ सरहुल का त्यौहार आदिवासी समुदाय का सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है। बता दें, सोमवार को सरहुल त्यौहार के मौके पर शहर की सड़कें गुलजार रही। जिले के दूर दराज से आए ग्रामीणों से शहर की गलियाँ पट गई। सड़क एवं चौक चौराहे पर आदिवासी समुदाय के लोग पारंपरिक वेशभूषा में नजर आए। सरहुल के मुख्य अनुष्ठान एमजी रोड स्थित झखड़ा कुब्बा में हुआ। इस मौके पर बतौर मुख्य अतिथि मंत्री सह स्थानीय विधायक डॉक्टर रामेश्वर उरांव समेत विशिष्ट अतिथियों को पगड़ी पहनाकर सम्मानित भी किया गया। देवघर जुटेंगे देश विदेश के 300 हड्डी रोग विशेषज्ञ। Jharkhand आर्थोपेडिक एसोसिएशन की ओर से मैहर गार्डन में आगामी 8, 9 और 10 अप्रैल 2022 को तीन दिवसीय चौदहवां वार्षिक सम्मेलन जो आकॉन 2022 का आयोजन होगा। इसमें Jharkhand और बिहार समेत देश विदेश के 300 से अधिक हड्डी रोग विशेषज्ञ डेलीगेट्स शिरकत करेंगे। ये हड्डी रोग विशेषज्ञ मौजूदा समय में हड्डी रोग के आधुनिक तकनीकी से उपचार पर मंथन करेंगे। इस बात की जानकारी मुख्य संरक्षक डॉक्टर डीपी भूषण ने दी है। Dumka मिनी गन फैक्ट्री मामला। Jharkhand के उपराजधानी dumka जिले के दुधानी सरुआ के तेलीपाड़ा में दो मंजिला मकान में पिछले तीन चार माह से मिनी गन फैक्ट्री चलाकर अपराध को बढ़ावा देने वाला किंगपिन रवि कुमार अभी भी पुलिस पकड़ से दूर है। हालाँकि कोलकाता एसटीएफ की टीम ने इस फैक्ट्री को चलाने और अवैध पिस्तौल तैयार करने वाले पकड़े गए छह आरोपियों को न्यायालय में पेश करने के बाद ट्रांजिट रिमांड पर अपने साथ ले गई है। बता दें, कोलकाता एसटीएफ की टीम गत 22 मार्च को पकड़े गए अपराधी राजेंद्र प्रसाद उर्फ मकबूल हुसैन को साथ लेकर पहुँची थी।
गिरिडीह में अवैध माइका खदान से चाल धंसने से चार की मौत। Jharkhand के गिरिडीह जिले में अवैध माइका खदान में चाल धंसने की बड़ी घटना घटी है। इसमें चार लोगों की मौत हो गई है। ये घटना गांव थाना इलाके के मढढवा जंगल में संचालित अवैध माइका खदान की है, जहां सोमवार की दोपहर को माइका निकालने के दौरान अचानक चाल धंस गई है। इसमें दबने से चार लोगों की मौत की सूचना है। हालांकि इस घटना में कुछ और लोगों के भी दबने की जानकारी मिल रही है। आयकर विभाग डुगडुगी बजाकर Ranchi में जब्त की दुर्गा डेवलपर्स की संपत्ति। आयकर विभाग Ranchi की टीम ने construction company Durga developers private limited की करोड़ों की तीन व्यवसायी अचल संपत्तियों को जब्त कर लिया है। यह जब्ती आयकर नहीं चुकाने पर की गई है। इसके लिए विभाग ने कई बार कंपनी को नोटिस भी भेजा, लेकिन उसने जमा नहीं किया। जब्त तीनों अचल संपत्तियां Ranchi के नामकुम के बड़ा घाघरा में बाईस डिसमिल जमीन के रूप में है। इसकी डीड के अनुसार कीमत एक करोड़ बीस लाख रुपए की है। डीजल पेट्रोल की कीमत वृद्धि पर भाकपा माले का आंदोलन। राजधानी Ranchi में आयोजित भाकपा माले केंद्रीय कमेटी की बैठक सोमवार शाम संपन्न हो गई। इस बैठक में कई राजनीतिक प्रस्ताव पास किए गए। पार्टी की ओर से कहा गया कि पांच राज्यों में संपन्न विधानसभा चुनावों के बाद से अब तक केंद्र सरकार ने लगातार बारहवीं बार डीजल पेट्रोल के दाम बढ़ाए हैं। महामारी और लॉकडाउन के पिछले दो वर्षों में बेरोजगारी चरम पर पहुंच गई है। ऐसे में ईंधन के दाम को बढ़ाना, जिससे खाद्य पदार्थों के दाम भी निश्चित ही बढ़ेंगे, देश के गरीबों के साथ क्रूर मजाक है। मूल्य वृद्धि तुरंत वापस लेने की मांग को लेकर भाकपा माले द्वारा सात से तेरह अप्रैल तक देशव्यापी अभियान चलाया जा रहा है। नेतरहाट में नामांकन के लिए Jharkhand का निवासी अनिवार्य। नेतरहाट आवासीय विद्यालय नेतरहाट में नामांकन प्रक्रिया में वर्ष 2022 से बदलाव होगा। विद्यालय में नामांकन के पूर्व विद्यार्थियों द्वारा जमा आवासीय प्रमाण पत्र का सत्यापन कराया जाएगा। इसके लिए स्कूल प्रबंधन द्वारा अब नामांकन के लिए चयनित विद्यार्थियों का निवास प्रमाण पत्र संबंधित जिले के उपायुक्त को भेजा जाएगा। विद्यार्थी द्वारा जमा प्रमाण पत्र के सत्यापन के बाद ही नामांकन किया जाएगा। बता दें, विद्यालय में नामांकन के लिए विद्यार्थी का Jharkhand राज्य का मूल निवासी, स्थानीय निवासी होना अनिवार्य है। इसके लिए विद्यार्थियों को सीओ, एसडीओ द्वारा निर्गत निवास प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.